हलो दोस्तों आज के वीडियो में हम दो टोपिक्स पर बात करेंगे जो कि बहुत कॉमन है लेकिन बहुत साउधानी यहां पर रखनी होती है पहला है नमुना मतदान है तो काम में लिए गए बटनों के करम के बारे में हम देखेंगे कि बटनों का जो करम है वो हमें क्या रखना है और दूसरा हमारा टोपिक रहेगा आदर्स मतदान कक्स का ले आउट कैसे रखना है यदि आपके वहां पर जो कमरा मिलेगा जो चेंब पर मिलेगा पॉलिंग स्टेशन पर उसमें दो दर्वाजे होंगे तो बैस्ट रहेंगे एक दर्वाजा रहेगा तो क्या करना है कैसे पूरा आदर्स लियाउट आपको बनाना है इस पर हम इस वीडियो में बात करेंगे तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं कि नमुना मद् दोस्तों आपको जो कनक्सन करने हैं कनक्सन हमेशा कंट्रोल यूनिट के पावर बटन को स्विच आफ की पोजिशन में ही करना है और उसके बाद आपको कंट्रोल यूनिट का पावर स्विच ओन नहीं करना है हमारी जो स्टार्टिंग होगी वो होती है वीवी पेट से या यानि नोब को vertical यानि ख़ड़ा करना है, उसके बाद में हमें जो CU है उसका power switch on करना है, on करने के बाद सबसे पहले आपको control unit में clear button को press करना है, clear button को press करने से फाइदा यह रहेगा, यदी मसीन में भूल वस पहले से कोई वोट अंकित रह जाते हैं हलांकि ऐसा चांस बहुत कम होगा लेकिन फिर भी मानलो बन जाता है ऐसा कोई चांस और वोट रह जाते हैं तो वो हमारे क्लियर हो जाएंगे क्लियर करने के बाद आपको बैलट वाला बटन प्रेस करना है और बैलट प्रेस करने के बाद आपको क्लोज का बटन दबाना है यानि अब हमारी वोटिंग कम्पलीट हो गई है और अब हम वोटिंग को क्लोज कर रहे हैं तो क्लोज बटन हमने दबा दिया लिग्ञार के बाद हमें result दबाना है अब हमने जो watching करीए उसका result हम देखना चारे है तो उसके लिए हम result बदरन दबाएंगे result देखने के बाद वापस क्या करेंगे clear करेंगे result के बाद क्या करेंगे clear करेंगे क्योंकि machine को बिलकुल खाली करेंगे उसमें कोई मतंकित रहना नहीं चाहिए और clear करने के बाद आपको switch off करना है ध्यान रखना है switch off में ही आपको सारी sealing करनी है सारे take लगाने है power on की condition में नहीं करने है गलती से कोई button press हो जाएगा तो error या कोई problem खड़ी हो सकती है तो switch off करके ही आपको seal करना है और यहाँ पर issue 8 list 50 ballot तो यह mock poll के लिए हैं mock poll में आपको कम से कम 50 मत डलवाने ही डलवाने अब चलते हैं आदर समद्दान कक्स का layout है यह आपको chamber दिख रहा है इस chamber को देखो कैसे दिखाना है यहाँ पर दो gate दिख रहे हैं यह वाला gate है एक यह वाला gate है इस gate पर आपको दो line दिख रही होगी एक यह वाली है और एक यह dark वाली है तो आपको आपकी स्विधा अनुसार पहले gate पर दो line बनवानी है एक होगी gents की और एक होगी ladies की और यहाँ पर देखो यह police करमी दिख रहा है तो इस तरह से यहाँ पर जो भी आपका सुरक्सा गार्ड रहेगा जो भी police team का member वहाँ रहेगा वो यहाँ पर gate पर खड़ा रहेगा उसके बाद यह वाला विक्ती हमारा PO 1 है पॉलिंग ओफिसर 1 यहाँ से मतदाता सबसे पहले पॉलिंग ओफिसर 1 के पास आएंगे पॉलिंग ओफिसर 1 जो है वो मतदाता की पहचान सुष्थापित करेगा इसके पीछे यह वाले हैं जो पॉलिंग एजेंट्स बैठे वे हैं पॉलिंग एजेंट्स को आप इस तरह से बिठाए कि जो entry आप बोलोगे वो आसानी से सुन सके और पॉलिंग एजेंट्स को बिठाने के भी कुछ नियम है सबसे पहली पंकिती में कौन बैठेंगे उसके बाद की में कौन बैठेंगे उसके बाद कौन बैठेंगे इसके लिए भी मैं एकसेप्रेट वीडियो लेकर आऊंगा पॉलिंग ओफिसर सेकिंड है पॉलिंग पॉलिंग ओफिसर उस परची को कलेक्ट करेगा और बैलट जारी करेगा यहां से बैलट जारी करने के बाद जो हमारा واटर है वोटिंग कंपार्टमेंट में आएगा वोटिंग कंपार्टमेंट में यह हमारा menos aç में यह नहीं होनी ची यहां यह वोट डालेगा अपना कास्ट करेगा और पीछे से सेकंड दर्वाजे से यहां पर x się ले लेगा तो यह हमारा रहेगा और यहाँ पर सामने पिठा सीन अधिकारी बेठा हुआ है पियारो बेठा हुआ है जो कि पूरी इस्तती को मॉनिटरिंग करेगा इनको भी ऐसे बैठना है कि मत की गोपनियता बंग नहीं होनी चाहिए यानि मत रिकोर्ड करता हुआ मत दाता नहीं मिलेगा वहाँ पर कितना बड़ा हो ले दो दरवाजे है या नहीं है दो नहीं है तो एक हैं तो फिर वहाँ पर बास की बल्ली लगा कर रसी बांध कर आपको उसको दो पार्ट में डिवाइड कर लेना है सुईदा अनुसार आपको अपना जो मतदान कक से वो तेयार कर ले मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक अपना बहुत सारा ध्यान रखे जैहिन चैभारत